डियर स्टूडेंट, आप सभी का एपी स्टडी में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं त्रिस्तंभीय रोकड़ बही के बारे में। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा द्विस्तंभीय रोकड़ बही, उसके पिछले वीडियो में हमने पढ़ा एक स्तंभीय रोकड़ बही को, ठीक है, साधारण रोकड़ बही जिसे बोलते हैं। तो उसके बाद हम आज पढ़ने वाले हैं त्रिस्तंभीय रोकड़ बही। त्रिस्तंभीय रोकड़ बही में क्या होता है, कैसे क्वेश्चन का हल करना है, ये सारे के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को लाइक तभी कीजिए जब अच्छा लगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। त्रिस्तंभीय रोकड़ बही। तो त्रिस्तंभीय रोकड़ बही से तात्पर्य ऐसी रोकड़ बही से है जिसमें बट्टा, रोकड़ व बैंक संबंधी नगद व्यवहारों का हिसाब रखने के लिए दोनों पक्षों में रास, रास, राशि के तीन तीन स्तंभ होते हैं। कितने स्तंभ होते हैं? तीन तीन स्तंभ। क्या बोल रहा है? त्रिस्तंभीय रोकड़ बही से तात्पर्य ऐसी रोकड़ बही से जिसमें बट्टा, रोकड़ और बैंक संबंधी जो नगद व्यवहारों का हिसाब रखने के लिए दोनों पक्षों में राशि के तीन तीन स्तंभ रखे जाते हैं। ठीक है, इस रोकड़ बही को तीन खानों वाली रोकड़ बही, रोकड़ तीन खानों वाली या बट्टा, रोकड़ और बैंक खाने वाली रोकड़ बही भी कहते हैं। ठीक है, तो त्रिस्तंभीय रोकड़ बही है, थ्री कॉलम Cash Book है। ठीक, तो यहाँ पर देखिए त्रिस्तंभीय रोकड़ बही का प्रारूप लिखा हुआ है। त्रिस्तंभीय रोकड़ बही लिखना है। विकलन पक्ष में तीन खंड होंगे, तीन स्तंभ होंगे, बट्टा, रोकड़ और बैंक का। ठीक है, इधर भी समाकलन पक्ष में भी बट्टा, रोकड़ और बैंक तीन स्तंभ होंगे। क्लियर हो गया। तो हमको देखना है दिनांक, विवरण, प्रमाणक संख्या, खाता पृष्ठ और बट्टा, रोकड़, बैंक। पहले हम साधारण में क्या देख रहे थे? साधारण जब रोकड़ बही बना रहे थे तो केवल एक रोकड़ का ही कॉलम था। तो और जब द्विस्तंभी बनाए तो रोकड़ और बट्टा या फिर रोकड़ और बैंक या बैंक या बट्टा, इस प्रकार से कर सकते थे। अब त्रिस्तंभी में क्या है? तीनों है, बट्टा, रोकड़ और बैंक। इन तीनों को मिला करके हम क्या करेंगे? रोकड़, क्या बोलते हैं, रोकड़ बही बनाएंगे, जिसे हम त्रिस्तंभीय रोकड़ बही के नाम से जानते हैं। ठीक है, आप लोग जो है त्रिस्तंभीय रोकड़ बही का महत्व को पढ़ पढ़ लीजिएगा। ठीक है, पहला तो समस्त नगद व्यवहारों का एक साथ लेखा होता है। दूसरा, बैंक खाता पृथक से खोलने की आवश्यकता नहीं होती इसके लिए, क्योंकि इसी में है बैंक का कॉलम है इसलिए। और बट्टे का लेखा, बट्टे का लेखा भी इसी में हो जाता है। ये तीन जो है इसके क्या है, महत्व हैं। अब हम चलते हैं क्या चीज़, अब हम चलेंगे सीधा क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको हर चीज़ समझ में आते जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए उदाहरण क्रमांक छः में निम्नलिखित लेन दोनों को त्रिस्तंभीय रोकड़ बही में लिखिए।
पहला दिया है 2000 अगस्त एक रोकड़ शेष और बैंक शेष। देखिए यहाँ पर शेष दिया है दो प्रकार का, रोकड़ शेष और बैंक शेष। तो ये जो है शेष है, यहाँ पर लिखता है रोकड़ अधिविकर्ष, ये मतलब रोकड़ बोलता हूँ सॉरी, बैंक अधिविकर्ष लिखता तो ये क्रेडिट पक्ष में लिखना पड़ता, ठीक। लेकिन यहाँ पर बैंक शेष है, ये अधिविकर्ष नहीं है, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक। तो रोकड़ शेष और बैंक शेष को हम कौन से पक्ष में लिखते हैं, विकलन पक्ष में लिखते हैं। देखिए हमको दो चीज़ों को रोकड़ बही जब बनाते हैं तो हमको दो चीज़ों को समझना है। पहला जो चीज़ है वो प्राप्ति और दूसरा जो चीज़ है वो भुगतान। दो चीज़ों को आपको क्लियर करना है। कौन कौन सा? पहला जो चीज़ है वह प्राप्ति का, प्राप्ति को देखना है कि क्वेश्चन में प्राप्ति हो रहा है, सॉरी प्राप्ति हो रहा है कि भुगतान हो रहा है, ये दो चीज़ों को आपको देखना है। भुगतान होगा, भुगतान होगा तो हम कौन से पक्ष में लिखेंगे इसको, हम इसको लिखेंगे समाकलन पक्ष में। समाकलन पक्ष में लिखेंगे मतलब इसको लिखेंगे क्रेडिट पक्ष में। क्लियर हो गया। भुगतान होगा तो हम कहाँ लिखेंगे, समाकलन पक्ष में लिखेंगे, मतलब क्रेडिट पक्ष में लिखेंगे। और प्राप्ति हो रहा है तो प्राप्ति हो रहा है तो हम किस पक्ष में लिखेंगे, ये विकलन पक्ष में लिखाएगा। विकलन पक्ष मतलब होता है डेबिट पक्ष, जिसको डी आर से प्रदर्शित करते हैं, ठीक। आपको इन दोनों चीज़ों को आपको समझना है, बस सारा खेल इसी का है। और इन दोनों को आप समझ गए तो आपका रोकड़ बही का साधारण रोकड़ बही हो, चाहे द्विस्तंभीय रोकड़ बही हो, चाहे त्रिस्तंभीय रोकड़ बही, सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। उसके साथ एक चीज़ और समझना है आपको, प्रति प्रविष्टि को। प्रति प्रविष्टि को ये क्या होता है, बैंक से हम रोकड़ निकालते हैं या बैंक में पैसा जम मतलब रोकड़ जमा करते हैं, उस स्थिति में प्रति प्रविष्टि होता है, ठीक है। उसके बारे में भी मैं पिछले वीडियो में मैंने पढ़ाया है, उस वीडियो को आप देख लीजिए, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा प्रति प्रविष्टि कैसे करते हैं, ठीक। अब हम चलते हैं आज क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन में देखिए रोकड़ शेष लिखा है पंद्रह हज़ार सात सौ और बैंक शेष लिखा है आठ हज़ार तीन सौ रुपये। तो अब इसको हम क्या करेंगे, तो इसको हम विकलन पक्ष में लिख देंगे। विकलन पक्ष में देखिए कैसे लिखे हैं, तो उसको भी देख लीजिए। यहाँ पर देखिए ये, हाँ, विकलन पक्ष में त्रिस्तंभीय रोकड़ बही यहाँ पर लिखा है। और यहाँ पर देखिए दिनांक, ये जो प्रारूप है वो तीन खानों वाला है, ये प्रारूप आपको खींचना पड़ेगा। फिर यहाँ पर देखिए 2000 सन 2000 को शेष लाया गया, शेष लाया गया लिख दिए। उसी शेष को कौन सा, रोकड़ को 15,700 8,300 शेष लाया गया, विकलन पक्ष में लिखे तो रोकड़ शेष था 15,700 और बैंक का था 8,300, इसको लिख दिए हम 1 अगस्त को। क्लियर हो गया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है रोकड़ शेष 15,700 और बैंक शेष 8,300, ये हो गया। अब देखिए चौथा, ये सॉरी अगस्त 4 तारीख को, अगस्त 4 को माल खरीदे और चेक द्वारा भुगतान किया। माल खरीदे हैं, माल खरीदे हैं और चेक से भुगतान किए। चेक से भुगतान किया मतलब हमारे बैंक खाते से वो डेबिट होगा, समझ रहे हैं ना, बैंक खाते से डेबिट हो जाएगा, मतलब बैंक खाते से राशि जो है भुगतान के लिए जाएगी। ठीक, तो माल खरीदा और चेक से भुगतान किया, कितना का खरीदा, सोलह सौ रुपये का। ठीक, तो इसको हम भुगतान किए हैं। यहाँ पर देखिए मैं बताया था आपको प्राप्ति और भुगतान दो चीज़ों को समझना है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, भुगतान हो रहा है, भुगतान हो रहा है तो कौन से पक्ष में लिखेंगे, भुगतान हो रहा है तो हमेशा हम कौन से पक्ष में लिखते हैं, समाकलन पक्ष में लिखते हैं। यहाँ पर लिखा हूँ भुगतान का समाकलन पक्ष में लिखते हैं, तो ठीक है, भुगतान हो रहा है इसलिए हम कौन, कौन से पक्ष में लिखे, समाकलन पक्ष में लिखेंगे। ये देखिए यहाँ पर माल खरीदा और चेक से भुगतान किया इसलिए लिखा है, इसलिए क्रय खाता। कौन सा खाता खुलता है, माल खरीदते हैं तो क्रय खाता। ठीक है, तो 2000 अगस्त कितना तारीख को, दो तारीख लिख दिया है जबकि चार तारीख है। यहाँ पर जो है त्रुटि है, यहाँ पर आप पुस्तक में सुधार कर लीजिए। अगस्त चार तारीख को क्रय खाता, क्रय खाता को कितना का, सोलह सौ रुपये का माल, सोलह सौ का। देखिए यहाँ पर चेक से भुगतान किया इसलिए उस, उसकी राशि कहाँ लिखे हैं, बैंक वाले कॉलम में लिखे हैं, रोकड़ वाले कॉलम में आपको नहीं लिखना है क्योंकि चेक से भुगतान किए हो आप, इसलिए इसको बैंक वाले कॉलम में लिखेंगे राशि को। क्लियर हो गया? ठीक है, क्रय खाता को जब भी माल क्रय करते हैं, माल खरीदते हैं तो हम खोलते हैं क्रय खाता विकलन। अब बैंक खाता से होगा तो यहाँ पर बैंक वाला कॉलम है इसलिए क्रय खाता को और बैंक वाले कॉलम में लिख दिए सोलह सौ रुपये। क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। अब देखिए सातवां है, मतलब अगस्त सात तारीख को है, अमित को चेक द्वारा भुगतान किया, कटौती प्राप्त की। अमित को क्या किया, चेक द्वारा भुगतान किया, चेक द्वारा भुगतान किया कितना का, पाँच सौ रुपये का, और कटौती कितने का, दस रुपये का। ठीक है, तो हम जब भी चेक से भुगतान करते हैं मतलब हमारे बैंक से कटेगा पैसा। ठीक है, तो अमित को भुगतान किया तो अमित का खाता विकलन बैंक खाते से करते हैं। और यहाँ पर क्या शब्द दिया, भुगतान शब्द दिया है, तो हम किस पक्ष में लिखेंगे इसको, जैसे इसको लिखे समा, समाकलन पक्ष में, उसी प्रकार इसको भी हम समाकलन पक्ष में लिखेंगे। क्या लिखेंगे, अमित को, अमित को करके लिखेंगे कितना, पाँच सौ रुपये का भुगतान किया और कटौती कितना का प्राप्त हुआ, दस रुपये का, तो हम इसको लिखेंगे चार सौ नब्बे रुपया, ये सॉरी पाँच सौ रुपये का भुगतान है तो पाँच रुपये अमित और दस रुपये अलग से प्राप्त किया है ना, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अमित को, अमित को और यहाँ पर डिस्काउंट में लिख दिए दस रुपया और यहाँ पर लिख दिए पाँच सौ रुपया। ठीक है, यहाँ पे बैंक वाले कॉलम में क्या लिख दिए, पाँच सौ रुपया लिख दिए। क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम चलते हैं तीसरा वाला क्वेश्चन देखिए। तीसरा जो पॉइंट है, ये चौथा जो पॉइंट है, अगस्त बारह तारीख को कार्यालय के लिए बैंक से रुपये निकाले, कार्यालय से निकाले हैं, बैंक के लिए, सॉरी कार्यालय के लिए बैंक से रुपये निकाले, तो कार्यालय के उपयोग के लिए हम बैंक से निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर हम पूंजी प्रविष्टि क्या करते हैं, पूंजी प्रविष्टि हमारा होता है रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से। ठीक है, आहरण के लिए निकालते हैं तो हम लिखते हैं आहरण खाता विकलन बैंक खाता से लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से होगा। तो इसकी एंट्री कैसे होगी, निकाल रहे हैं मतलब यह क्या है, ये प्रतिप्रविष्टि होगी। ये कौन सी प्रविष्टि होगी? प्रतिप्रविष्टि। समझ रहे हैं? देखिए यहाँ पर हम रोक, यहाँ पर क्या हो रहा है? रोकड़ खाता विकलन, रोकड़ खाता विकलन हो रहा है और कहाँ से? बैंक खाता से, बैंक खाता से, मतलब यहाँ पे रोकड़ खाता भी प्रभावित हो रहा है, बैंक खाता भी प्रभावित हो रहा है। तो यहाँ पर दोनों के में क्या होगा? प्रति प्रविष्टि। प्रति प्रविष्टि मतलब कॉन्ट्रा एंट्री, इसी को बोलते हैं प्रविष्टि। प्रति प्रविष्टि मतलब ये क्या हो गया? कॉन्ट्रा एंट्री होगा। कैसे होगा? तो देखिए कॉन्ट्रा एंट्री कैसे होता है, दोनों पक्ष में होगा। तो एक पक्ष में हम देखो क्या एंट्री हो रहा है, पंजी प्रविष्टि हो रहा है, रोकड़ खाता विकलन, किससे? बैंक खाता से। तो रोकड़ खाता विकलन, तो रोकड़ खाता को काम को करके लिखेंगे समाकलन पक्ष में, अब बैंक खाता से है तो इसको विकलन पक्ष में लिखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर लिख दिए, देखिए ये देखिए रोकड़ खाता को करके समाकलन पक्ष में लिख दिए, क्लियर हो गया। रोकड़ खाता को करके समाकलन पक्ष में रोकड़ खाता को है और राशि को किसमें लिखेंगे? बैंक कॉलम में लिखेंगे, ठीक है। ये क्यों करते हैं? क्योंकि कॉन्ट्रा एंट्री होता है। कॉन्ट्रा एंट्री में हम, हमारा जो रूल है वह कहता है कि रोकड़ खाता को अगर कर रहे हैं तो राशि को हम बैंक कॉलम में लिखेंगे और यहाँ पर जो है बैंक खाता को, बैंक खाता से होगा, तो बैंक खाता से, तो यहाँ पर बैंक है तो यहाँ पर राशि कहाँ पर जाएगा? रोकड़ वाले कॉलम में जाएगा। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर देखिए रोकड़ खाता को बैंक वाले कॉलम में और यहाँ पर बैंक खाता से रोकड़ वाले कॉलम में लिखेंगे। इस प्रकार से एंट्री दोनों पक्ष में होती है। यह जो है कॉन्ट्रा एंट्री है, इसलिए यहाँ पर सी से प्रदर्शित किया गया है। क्लियर हो गया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए 20 तारीख की डेट में है, सोहन से भुगतान प्राप्त किया और कटौती दी। सोहन से भुगतान प्राप्त कर रहे हैं और क्या मिल रहा है हमको, मतलब क्या दे रहे हैं, कटौती दे रहे हैं, ठीक है। तो सोहन से आ, क्या मिला हमको? रोकड़ मिला है, प्राप्त कर रहे हैं, इसलिए कौन सा पक्ष में लिखाएगा? ये हमारा जो है प्राप्ति पक्ष में लिखाएगा। प्राप्ति पक्ष कौन सा? विकलन पक्ष में लिखाएगा, ठीक। तो सोहन से भुगतान प्राप्त किया तो ये हो जाएगा सोहन से, और जो राशि है वो लिखाएगा 1200 और कटौती का जो है बट्टा वाले कॉलम में लिख देंगे। यहाँ पर देखिए ये हो गया सोहन से, सोहन, सोहन से ये वाला लिख दिए और ये बारह सौ रुपये हम रोकड़ वाले कॉलम में, क्योंकि हमको भुगतान में प्राप्त हुआ है, कैश मिला है, ठीक। अगर क्वेश्चन में नहीं लिखा है, चेक का, चेक शब्द का उल्लेख नहीं किया है तो या बैंक शब्द का उल्लेख नहीं है तो हमको समझना है कैश मिला है, ठीक। तो सोहन से बारह सौ रुपये का क्या मिला, राशि मिला है और बीस रुपया कटौती दिए, तो बट्टा वाले कॉलम में बीस रुपया और रोकड़ वाले कॉलम में बारह सौ रुपया, ठीक है। तो इस प्रकार से लिखना है। और आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस को बैंक में रुपया जमा किया, बैंक में रुपया जमा किया, तो बैंक में रुपया जमा करेंगे तो क्या होता है, बैंक खाता विकलन रोकड़ खाता से। यहाँ पर भी दो पक्ष प्रभावित हो रहे हैं, बैंक खाता और रोकड़ खाता दोनों, क्योंकि बैंक में रुपया जमा करते हैं या बैंक से रुपया निकालते हैं, उस स्थिति में हमारा क्या एंट्री होता है, कॉन्ट्रा एंट्री होता है। तो कॉन्ट्रा एंट्री यहाँ पर भी हो रहा है, बैंक में रुपया जमा किया, कितना का किया, तो चौंतीस रुपये का रुपया जमा किया है। अब यहाँ पर स्थिति ये उल्टी हो जाएगी, उल्टी कैसे होगी, यहाँ पर देखिए ये वाला उल्टा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर रुपया निकाल रहे थे, बैंक से निकाले हैं, निकाले हैं तो ये स्थिति है। अब हम जमा करेंगे तो क्या हो जाएगा, बैंक खाता विकलन, बैंक खाता विकलन होता है और रोकड़ खाता से, क्योंकि हम रोकड़ से पैसा जमा कर रहे हैं इसलिए रोकड़ खाता से होगा, ठीक। तो यहाँ पर जो प्रविष्टि होगी वो जस्ट उल्टा हो जाएगा हमारे, ये जो है रोकड़ खाता से है उसको हम लिखेंगे कहाँ पे, समाकलन में है तो इसको विकलन पक्ष में लिखेंगे, और ये विकलन पक्ष में है इसको समाकलन पक्ष में लिखेंगे। मतलब बैंक खाता को क्या होगा, बैंक खाता को करके लिखेंगे और राशि लिख देंगे जो भी राशि है चौंतीस रुपये, और रोकड़ खाता से करके विकलन पक्ष में लिखेंगे। देखिए कहाँ पर लिखा है, इसको देख लीजिए, है ना। ये देखिए बैंक खाता को 25 तारीख के डेट में बैंक खाता को ये चौंतीस सौ रुपया कौन से कॉलम में, रोकड़ कॉलम में लिखेंगे, ठीक। बैंक, बैंक खाता लिखा है तो उसका राशि को कहाँ लिखेंगे, रोकड़ कॉलम में। हमेशा याद रखिए कि जब भी हम कॉन्ट्रा एंट्री करते हैं तो कॉन्ट्रा एंट्री में ये होता है, जस्ट हम जो भी खाते का नाम लिखे हैं उस खाते के कॉलम में राशि को नहीं लिखेंगे, उसके उल्टे का उल, उल्टे आ, मतलब कॉलम में लिखेंगे। जैसे बैंक लिखा है तो बैंक में हम ना लिख करके किस में लिखेंगे, रोकड़ में लिखेंगे, ठीक है। तो बैंक खाता को कॉन्ट्रा एंट्री का सिंबल यहाँ पर है, सी लिखते हैं, और यहाँ पे रोकड़ वाले कॉलम में चौंतीस सौ रुपया लिख दिया गया है, ठीक। उसी प्रकार यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी रोकड़ खाता से 25 तारीख के डेट में रोकड़ खाता से यहाँ पर भी कॉन्ट्रा एंट्री का सिंबल है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जो है बैंक वाले कॉलम में चौंतीस सौ, यहाँ पर रोकड़ खाता लिखा है लेकिन रोकड़ का कॉलम में राशि नहीं लिखेंगे, ठीक है। रोकड़ खाता लिख करके राशि को कहाँ लिखेंगे, बैंक कॉलम में लिखेंगे, बैंक वाले जो कॉलम है उसमें लिखना है हमको, ठीक है। <coughs> आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हो गया निजी प्रयोग हेतु बैंक से निकाले। देखिए यही चीज़ है, यहाँ पर क्या लिखा था, 12 तारीख को कार्यालय के लिए बैंक से रुपये निकाले, कार्यालय के लिए निकाल रहे थे, अभी क्या कर रहे हैं, निजी प्रयोग हेतु बैंक से निकाले, निजी प्रयोग के लिए बैंक से निकाल रहे हैं, समझ में आ रहा है। यहाँ पर प्रति प्रविष्टि नहीं होगा क्योंकि आहरण खाता विकलन हो जाता है किससे, बैंक खाता से। हाँ, इसकी पंजी प्रविष्टि को आपको याद रखना है कि आहरण खाता विकलन बैंक खाता से, बैंक से राशि निकल रहा है, मतलब हम क्या कर रहे हैं, एक प्रकार से भुगतान कर रहे हैं, समझिए। जब भी बैंक से राशि निकलता है मतलब वो भुगतान हो रहा है, ठीक। तो उसके दोनों पक्ष को देखना पड़ता है। यहाँ पर है आहरण खाता विकलन बैंक खाता से, तो आहरण किया तो क्या हो जाएगा, आहरण खाता को कौन से पक्ष में जाएगा, समाकलन पक्ष में जाएगा। ठीक है, समाकलन पक्ष में, ए, हाँ समाकलन पक्ष में जाएगा। देखिए आहरण खाता को यहाँ पर लिखा है, आहरण खाता ए, को है तो उसको क्या कर देंगे, आहरण खाता ये को होगा, आहरण खाता को कितना, छः सौ रुपये, वो भी कहाँ से, बैंक से निकल रहा है, इसलिए आहरण खाता को बैंक से छः सौ रुपया कर दिए। ठीक, समझ में आ गया होगा। उसके बाद हम चलते हैं, बैंक ने ब्याज दिया, बैंक क्या कर रहा है, ब्याज दिया, तो ब्याज दिया हमको दिया, तो दिया है तो क्या होगा, प्राप्ति होगा। प्राप्ति होगा तो कौन से पक्ष में लिखेंगे, प्राप्ति होगा तो हम लिखेंगे विकलन पक्ष में। तो बैंक ने ब्याज के दिए तो यहाँ पर क्या लिखोगे, रोकड़ खाता विकलन ब्याज खाता से होता है। रोकड़ खाता विकलन क्या होता है, ब्याज खाता से, लेकिन यहाँ पर ब्याज का पैसा हमारे बैंक में ही जमा है, इसलिए बैंक खाता विकलन ब्याज खाता से। ठीक, बैंक खाता विकलन ब्याज खाता, क्योंकि बैंक ने ब्याज दिया तो बैंक खाता में ही जमा करेगा, हमारा जो बैंक में खाता है उसी खाते में हमारी राशि क्या कर दी जाती है, क्रेडिट कर दी जाती है। तो वहाँ पर होगा एंट्री बैंक खाता विकलन ब्याज खाता से। तो यहाँ पर लिखेंगे हम इकतीस तारीख के डेट में ब्याज खाता से। क्लियर हो गया, ब्याज खाता से हो जाएगा इकतीस तारीख के डेट में ब्याज खाता से, और राशि कौन से कॉलम में रहेगा, बैंक वाले कॉलम में लिखाएगा। ठीक है, ब्याज खाता। अब हम क्या करेंगे, रोकड़ पक्ष की राशि को जोड़ देंगे और बैंक कॉलम की राशि को जोड़ेंगे। ठीक है, बैंक कॉलम की राशि विकलन पक्ष की भी ज़्यादा हो सकती है और समाकलन पक्ष दोनों में से किसी भी पक्ष की मतलब कम या ज़्यादा हो सकता है, उसको आप देख लेंगे, जोड़ लीजिएगा पहले। उसके बाद जिस पक्ष की राशि कम है उस पक्ष की राशि से घटा दीजिएगा, तो जो अंतर की राशि है उस अंतर की राशि को हम क्या करेंगे, जो जिस पक्ष में कम रहेगा उस पक्ष में ले जा करके शेष ले जाया गया कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर क्या है, इन दोनों इधर का जोड़ जो है ज़्यादा है और इधर का जोड़ कम है, तो हम यहाँ पर ले लिख दिए है शेष ले जाया गया, और यहाँ पर क्या अंतर की राशि पंद्रह हज़ार और यहाँ पर अंतर की राशि सात हज़ार पाँच सौ बीस। अब इन दोनों को टोटल कर दिए और इसी शेष को हम जो है आगे जो है अगले महीने के पहले तारीख को ले जाते हैं। तो 2000 सितंबर एक तारीख को शेष लाया गया और यहाँ पर लिख दिए पंद्रह हज़ार इस वाले को यहाँ पे, और ये सात हज़ार पाँच सौ बीस को भी यहाँ पर लिख दिए। तो इस प्रकार से आपको जो है क्वेश्चन को हल करना है। त्रिस्तंभीय रोकड़ बही भी कोई विशेष कठिन नहीं है, आपको इसमें प्रति प्रविष्टि को बस ध्यान में रखना है, बाकी चीज़ें तो साधारण रोकड़ बही में जो बनाते हैं आप वही मिलेगा इसमें भी। ठीक है, तो आपको केवल प्रति प्रविष्टि को याद रखना। प्रति प्रविष्टि में दोनों पक्ष में एंट्री करते हैं और जहां पर बैंक खाता करके लिखेंगे वहां उसके बैंक खाता आ रहा है शब्द, तो वहाँ पर जो है उसकी राशि को हम जो है रोकड़ कॉलम में लिखेंगे और जहाँ पर रोकड़ शब्द आ रहा है वहाँ पर उसकी राशि को हम बैंक कॉलम में लिखेंगे। बस ये चीज़ें दोनों को याद रखना है आपको, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ पर। यहाँ पर देखिए उदाहरण नंबर सात भी उसी प्रकार का है। उदाहरण नंबर सात में लिखा है निम्नलिखित व्यवहारों को त्रिस्तंभीय रोकड़ पुस्तक में लिखिए। त्रिस्तंभीय रोकड़ पुस्तक में लिखिए तो 2001 अगस्त एक को व्यापार प्रारंभ किया। अगस्त एक को व्यापार प्रारंभ किया तो हम एंट्री क्या करते हैं, जनरल एंट्री, इसको हमेशा आपको याद रखना है। तो व्यापार प्रारंभ कर रहे हैं मतलब व्यापार में रोकड़ आ रहा है, ठीक है, रोकड़ आ रहा है, प्राप्ति हो रहे हैं, इसलिए प्राप्ति पक्ष में लिखेंगे। क्या होगा इसकी एंट्री, तो होता है रोकड़ खाता विकलन पूंजी खाता से। तो यहाँ पर पूंजी खाता से को देखना है, तो पूंजी खाता से ये मतलब ये कहाँ पर लिखाएगा, प्राप्ति पक्ष में लिखाएगा 2006 अगस्त एक तारीख को पूंजी खाता से, टू कैपिटल अकाउंट, यहाँ पर लिखिए पूंजी खाता से, हिंदी मीडियम वाले, है ना, जितने भी साथी हैं। तो हिंदी मीडियम में आ, क्या लिखेंगे, पूंजी खाता से लिखेंगे, इंग्लिश में है तो टू कैपिटल अकाउंट, और यहाँ पर जो राशि है उसको हम कैश में लिख देंगे क्योंकि कैश में आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद दूसरा में क्वेश्चन दिया है, बैंक, बैंक में उपरोक्त धन में से जमा किया, बैंक में उपरोक्त धन में से कितना जमा कर दिया, तीन सौ रुपया। देखो पाँच सौ रुपये तो लाया था, व्यापार में लगाया था, उसमें से तीन सौ रुपये कहाँ जमा कर दिया, बैंक में जमा कर दिया। तो यहाँ पर क्या होगा, ये प्रति प्रविष्टि हो जाएगा, कॉन्ट्रा एंट्री होगा, क्योंकि बैंक खाता विकलन रोकड़ खाता से होता है। तो बैंक खाता विकलन होगा तो यहाँ पर देखिए दो प्रकार, दोनों तरफ एंट्री होगी, दोनों तरफ एंट्री होगी तो क्या होगी, तो यहाँ पर एक तरफ होगा बैंक खाता विकलन रोकड़ खाते से, तो बैंक खाता विकलन में है इसलिए इसको समाकलन पक्ष में लिखेंगे। तो यहाँ पर लिख दिए बाई बैंक अकाउंट, बैंक खाता को हो गया, और जो राशि है बैंक शब्द दिया है तो उसकी राशि को रोक, रोकड़ कॉलम में लिखेंगे, कैश कॉलम में लिख दिए, रोकड़ कॉलम में लिखेंगे तीन सौ रुपया, और इधर लिख देंगे उसी अगस्त को टू कैश अकाउंट मतलब रोकड़ खाता से हो जाएगा, ठीक है। बैंक खाता विकलन रोकड़ खाता से होता है, तो बैंक खाता विकलन है उसको समाकलन में लिख दिए, और समा, समाकलन है उसको कहाँ लिख दिए, विकलन में। ये खाता बही का नियम कहता है, ठीक। तो उसका यहाँ पे लिखे हैं देखिए क्या, टू कैश अकाउंट लिख दिए, और यहाँ पर राशि को कहाँ लिखेंगे, कैश है तो राशि को बैंक में लिखेंगे। क्लियर हो गया। उसके बाद आगे आगे चलते हैं। आगे क्या कहता है, चेक द्वारा, चेक द्वारा किराया दिया, चेक द्वारा किराया दिया मतलब हमारे बैंक से कटेगा राशि, ठीक है, और दिया है मतलब भुगतान किया है, तो भुगतान किया है तो कौन से पक्ष में जाएगा, भुगतान किया है तो ये ये जो क्वेश्चन है वो कौन से पक्ष में जाता है, विकलन पक्ष में। कौन से पक्ष में जाएगा जी, विकलन पक्ष में जाएगा, सॉरी समाकलन पक्ष में जाएगा, ठीक है। कौन से पक्ष में? समाकलन पक्ष में। चेक द्वारा किराया दिया तो चेक किराया दिया तो किराया खाता को लिखेंगे, किराया खाता को कितने का? ग्यारह सौ रुपया, और वो बैंक वाले कॉलम में लिख देंगे ग्यारह सौ रुपये की राशि को। यहाँ पर देखिए लिखा है बाई रेंट अकाउंट चार तारीख के डेट में कितना? एक सौ दस रुपये, और बैंक वाले कॉलम में लिख दिया है एक सौ दस रुपये, ठीक है। एक सौ दस रुपये बैंक वाले कॉलम में लिखा गया है रेंट अकाउंट करके, किराया खाता को करके। क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं तीसरा जो क्वेश्चन, चौथा जो है पाँच तारीख को, वो है नगद माल खरीदा। नगद जब भी हम माल खरीदते हैं तो यहाँ पर होता है क्रय खाता विकलन रोकड़ खाता से। तो क्रय खाता विकलन है रोकड़ खाता से, तो क्रय खाता को भुगतान के इसलिए भुगतान है, इसलिए कौन सा पक्ष में जाएगा? समाकलन पक्ष में जाएगा। तो यहाँ पर देखिए समाकलन पक्ष में लिख दिए बाई परचेस अकाउंट, क्रय खाता को कितना राशि, कैश है इसलिए जो है कैश राशि लिख दिए यहाँ पर सौ रुपये, ठीक है। तो उसके बाद हम चलते हैं चेतन कुमार से सौ रुपये मिले एवं उन्हें कटौती दी। चेतन कुमार से कितना रुपये मिला? सौ रुपये, और उन्हें कटौती दी, कितना रुपये दिए? दस रुपये दिए, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, मिल रहा है इसलिए कौन से पक्ष में लिखाएगा? विकलन पक्ष में, क्योंकि विकलन पक्ष प्राप्ति वाला पक्ष है। तो चेतन कुमार से यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा है आठ तारीख के डेट में टू चेतन कुमार, मतलब चेतन कुमार से सौ रुपये जो है हमको मिला, इसलिए कैश वाले कॉलम में सौ रुपया और दस रुपये जो है कौन से कॉलम में, बट्टा वाले कॉलम में, डिस्काउंट वाले कॉलम में लिख देंगे। क्लियर। उसके बाद दस तारीख की डेट में देखिए अजय को चेक से दिए पचास रुपये कटौती मिली। अजय को चेक से दिए, है ना, और पचास रुपये क्या मिली? कटौती, सॉरी अजय को दिए पचास रुपये और कटौती मिली कितना रुपये? पंद्रह रुपये। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है बट्टे की राशि को, तो पचास रुपये क्या किया, पेड किया है अजय को और चेक से, है ना, और डिस्काउंट कितना मिला है? पंद्रह रुपये। क्लियर हो गया। तो अजय को हम चेक से भुगतान करेंगे तो बैंक कॉलम में जाएगा राशि तो, है ना। तो अजय को भुगतान कर रहे हैं इसलिए भुगतान वाले पक्ष में लिखेंगे, मतलब समाकलन पक्ष में लिखेंगे। तो यहाँ पर लिख दिए देखिए अजय को बाई दस तारीख को बाई अजय कुमार, मतलब अजय को, अजय कुमार को कितना रुपये बैंक वाले कॉलम में लिखेंगे पचास रुपये और डिस्काउंट कॉलम में पंद्रह रुपये लिख देंगे। <coughs> आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बारह तारीख को कार्यालय के लिए बैंक से चेक लिख कर निकाले, कार्यालय के लिए निकाले, बैंक से चेक लिख कर निकाले। देखो बैंक से चेक लिख करके निकालो, चाहे कैसे भी करके निकालो, वहाँ से बैंक से अगर आप पैसा निकाल रहे हो तो होगा रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से, क्योंकि यहाँ पर एंट्री वही होता है, ठीक। रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से।
ठीक है, तो एक चेक से लिख कर निकाले का मतलब होता है, कई बार क्या होता है आप जब बैंक जाओगे तो या तो आप चेक मतलब काट करके बैंक में दे दीजिए और उसका जो है आप जो है आम, क्या हो जाता है वो, वो कैश दे देते हैं, उसके बदले चेक को रख कर के आपको कैश दे दिया जाता है। या आप विड्रॉल फॉर्म भरेंगे, आहरण फॉर्म भरेंगे और जो है आप पैसा निकालने का जो फॉर्म होता है उसको भर करके भी पैसा निकाल सकते हैं, या चेक के माध्यम से भी पैसा निकाल सकते हैं। ठीक है, तो दो प्रकार की स्थिति होती है यहाँ पर। तो कार्यालय के लिए बैंक से चेक निकाल लिख कर निकाले, ये भी उसमें भी वही एंट्री होगा और उसमें भी फॉर्म भी भर कर निकालेंगे तो भी वही एंट्री होगा। तो यहाँ पर हम लिखा लें, लिख लें, लिखेंगे रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से, ये वाला जो है प्रति प्रविष्टि होगा। ये जो क्वेश्चन है उसका क्या होगा, प्रति प्रविष्टि होगा सौ रुपये का। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता से, तो रोकड़ खाता को करके लिखेंगे, विकलन पक्ष में लिखेंगे और बैंक खाता से करके समाकलन पक्ष में लिखेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा है टू बाई कैश, रोकड़ खाता को सी काउंटर एंट्री लिखा है, यहाँ पर बैंक कॉलम में लिखेंगे, यहाँ पर कैश है तो इसको बैंक में लिखेंगे। ठीक, तो रोकड़ खाता को और यहाँ पर राशि किसमें लिख दिए, बैंक वाले कॉलम में लिख दिए। ठीक उसी प्रकार इधर आएंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, जो सौ रुपये की राशि है यहाँ पर देखिए बारह तारीख के डेट में वो क्या हो जाएगा, बाई बैंक अकाउंट, मतलब सॉरी टू बैंक अकाउंट, मतलब बैंक खाता से सौ रुपये जो है कैश वाले कॉलम में लिखेंगे। देखो बैंक रहेगा तो हम कहाँ लिखते हैं, कैश वाले कॉलम में लिखते हैं, और कैश रहेगा तो कौन से कॉलम में लिखते हैं, बैंक वाले। मतलब रोकड़ रहेगा तो हम लिखेंगे बैंक वाले कॉलम में और बैंक रहेगा तो हम लिखेंगे रोकड़ वाले कॉलम में, प्रति प्रविष्टि की स्थिति में। क्लियर हो गया। उसके बाद देखिए आत्म प्रकाश से चेक आया, आत्म प्रकाश से क्या मिला, चेक आया एक सौ पंद्रह रुपये का। आत्म प्रकाश से क्या मिला है हमको, चेक मिला है कितना का, एक सौ पंद्रह रुपये का। ठीक है, चौदह तारीख के डेट में और पंद्रह तारीख के डेट में क्या हुआ, पंद्रह तारीख के डेट में आत्म प्रकाश का चेक बैंक में जमा किया। तो देखिए उसी दिन हम बैंक में चेक को जमा नहीं कर रहे हैं, पहले क्या कर रहे हैं हम, चेक प्राप्त हुआ उस दिन रख लिए, अब दूसरे दिन जा कर के बैंक में जमा कर रहे हैं। इस स्थिति में एंट्री क्या होती है, जनरल प्रविष्टि जब करते हैं तो यहाँ पर लिखते हैं हम रोकड़ खाता विकलन आत्म प्रकाश से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चेक अगर उसी दिन बैंक में जाता तो हम लिखते बैंक खाता विकलन आत्म प्रकाश से, और यहाँ पर अगर चेक उसी दिन जमा नहीं हुआ तो लिखा जाता है रोकड़ खाता विकलन बैंक खाता, सॉरी रोक, रोकड़ खाता विकलन आत्म प्रकाश से। तो यहाँ पर देखिए चौदह तारीख की डेट में हम लिख दिए आत्म प्रकाश से। ठीक है, कितना, एक सौ पंद्रह रुपये। कौन सा कॉलम में रहेगा, कैश वाले कॉलम में होगा, क्योंकि वो रोकड़ के रूप में वो गिन, गिनती होता है उसका। ठीक है, अगर उसको बैंक भेज देते तो उसको बैंक वाले कॉलम में लिखते, लेकिन उसी दिन नहीं भेजे इसलिए ये रोकड़ के रूप में लिखाएगा। अब यहाँ पर बोल रहा है क्वेश्चन में पंद्रह तारीख को आत्म प्रकाश का चेक जो है बैंक में जमा किया।
अब इस स्थिति में एंट्री क्या होगा, हमारे रोकड़ खाते से वो देखो पहले रोकड़ खाते में चला गया वो चेक, रोकड़ खाते में है, अब रोकड़ खाते से निकल करके कहाँ जाएगा, बैंक में जाएगा। तो यहाँ पर फिर प्रति प्रविष्टि होगी बैंक खाता विकलन रोकड़ खाता से, बैंक खाता विकलन रोकड़ खाता से। तो वहाँ पर बैंक खाता विकलन में है तो उसको समाकलन में लिख दिए, समाकलन में लिखेंगे बैंक खा, खाता विकलन और रोकड़ खाता से। तो बैंक खाता विकलन में उसको कहाँ लिखे, समाकलन में देख लीजिए पंद्रह तारीख की डेट में बैंक खाता को सी लिखा है, और अब बैंक है तो इसलिए रो, रोकड़ कॉलम में लिखेंगे, राशि को कैश कॉलम में, ठीक है। बैंक है तो कैश कॉलम में लिख दिए एक सौ पंद्रह रुपये, और यहाँ पर हो जाएगा कैश रोकड़ खाता से, यहाँ पर जो राशि है रो कैश है मतलब रोकड़ है तो बैंक कॉलम में यहाँ पर लिख दिए, ठीक है। तो इस प्रकार जो है ये दोनों का काम कंप्लीट हो गया, दोनों क्वेश्चन सारा हल हो गया हमारा। अब हम जो है इसका जोड़ निकालेंगे, जोड़ करेंगे। कैश कॉलम का हमेशा विकलन शेष ही होता है, विकलन का जोड़ हमेशा विकलन शेष होगा। इस बैंक वाले कॉलम का या तो आपका जो है विकलन शेष हो सकता है या समाकलन शेष, दोनों हो सकता है, मतलब दोनों पक्ष में से किसी भी पक्ष का जोड़ जो है ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए ये हो रहा है, यहाँ पर सबको जोड़ दिए तो चार सौ पंद्रह, यहाँ पर कम हो रहा है इसलिए यहाँ पर ले ले करके गए, शेष ले जाया गया, शेष ले जाया गया यहाँ पर लिखेंगे। और इधर का जोड़ ज़्यादा है और इधर का जोड़ कम है तो इधर ज़्यादा से जो है कम वाले जोड़ को घटाएंगे तो जो अंतर की राशि है उसको लिख दिए यहाँ पर तीन सौ रुपये, ठीक है। अंतर की राशि क्या कर दिया, अंतर की राशि यहाँ पर लिख दिया गया। फिर उसके बाद इस, इसका टोटल कर दिया तो दोनों पक्ष जो है आठ सौ, अठारह सौ पंद्रह, अठारह, आठ सौ पंद्रह, आठ सौ पंद्रह हो गया। उसके बाद यहाँ पर भी इस पक्ष का जोड़ ज़्यादा है और इस पक्ष का जोड़ कम है, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीन सौ एक चार सौ पंद्रह रुपये और यहाँ पर है ये सौ रुपये और यहाँ पे सौ, दो सौ और ये पचास दस साठ, दो सौ साठ रुपये है, ठीक। तो चार सौ पंद्रह में से दो सौ साठ को घटाए तो कितना बचा, एक सौ पचपन रुपया। तो यहाँ पर लिखिए शेष ले जाया गया तीन सौ और एक सौ पचपन रुपया। और यही जो शेष है वो अगले महीने के पहले तारीख को जो है अगस्त का है, तो अगस्त के बाद सितंबर लगता है, तो सितंबर के एक तारीख को यहाँ पर लिखेंगे शेष लाया गया तीन सौ रुपये को कैश वाले कॉलम में और बैंक वाले कॉलम में एक सौ पचपन रुपये, ठीक है। तो आपको जो है इस प्रकार से क्वेश्चन को बनाना है। क्लियर हो गया। आशा करता हूँ कि आप लोगों को पूरा जो है क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट में हम चलेंगे क्रियात्मक प्रश्न की ओर और, उसके बाद हम पढ़ेंगे लघु रोकड़ बही। पिछले दो तीन दिनों से मैं बिजी था जिसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। अब फिर से मैं कंटिन्यू वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया हूँ, ठीक है। तो वीडियो को देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अधिक से अधिक जो इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं उन तक जो है इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी भला हो सके और वो भी घर बैठे पढ़ाई कर सके। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।